देखिए, कॉलोनी से बेटर होता है अगर कोई कंट्री डोमिनियन है, वो कॉलोनी से बेटर है, लेकिन कॉलोनी से बेटर है लेकिन पूरी तरह से आज़ाद नहीं है। Hello everyone, how are you all? सब बढ़िया? ऑल राइट then, चलिए। तो जैसे कि आप लोगों ने देखा कि कल पहला डेमो क्लास था, आज दूसरा डेमो क्लास, और ऑब्वियसली अभी पॉलिटी के ही कुछ डेमो क्लासेस आपके चलने वाले हैं। एंड I hope मेरी आवाज़ अच्छे से आ रही है, गुड। सो देखिए, आज भी हमारा इंडियन पॉलिटी का ही टॉपिक रहेगा, ठीक है। तो इसमें हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखिए, आज का जो टॉपिक जो मैंने लिया है वो मैंने लिया है प्रिएम्बल से ही, क्योंकि कल हम लोगों ने सीखा कि प्रिएम्बल क्या होता है ऊपर ऊपर। अब हम लोग देखते हैं ज़रा अंदर घुस करके कि प्रिएम्बल में क्या क्या है, कौन कौन से वो वर्ड्स हैं जिनको कि आपको बहुत अच्छे से समझना है, उन वर्ड्स का क्या मतलब निकलता है, ठीक है, वो वर्ड्स किस तरह से पूछे जाएंगे आपके एग्जाम में, राइट। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, जो पहला जो वर्ड आपको सीखना होता है प्रिएम्बल में वो होता है सॉवरेन, ठीक है, वो होता है आपका सॉवरेन। तो देखिए, सॉवरेन का मतलब क्या होता है, सॉवरेन का मतलब क्या होता है? देखिए, इसका मतलब होता है कि आपको एक्सटर्नल या इंटरनल जो फोर्सेस होते हैं ना, फोर्सेस, वो कभी भी मजबूर नहीं करेंगे आपको अपने डिसीजंस को लेने के लिए। जैसे कि देखिए, इसका मतलब बड़ा ही सिंपल है। इसका देखिए मतलब ये होता है कि if you are about to take a particular decision, तो उस डिसीजन को लेने के लिए कभी भी आप ना तो इंटरनल ना तो एक्सटर्नल फोर्सेस से आप कभी भी इन्फ्लुएंस होने वाले हैं। मतलब क्या है, बड़ा ही सिंपल से देखिए चीज़ है इसका कि अगर सपोज मान के चलिए कि इंडिया को कोई लॉ बनाना है, India wants to make a law या Indian government wants to make a law, तो क्या इस लॉ को बनाने के लिए उसे यूएसए से पूछना पड़ेगा, अमेरिका से? क्या उस लॉ को बनाने के लिए चाइना से पूछना पड़ेगा? या क्या उस लॉ को बनाने के लिए यूनाइटेड नेशन से पूछना पड़ेगा? The simple answer is no sir, no, बिल्कुल भी नहीं। उस लॉ को बनाने के लिए ना तो चाइना से पूछने की ज़रूरत है इंडिया को, ना तो अमेरिका से, ना तो यूनाइटेड नेशन से पूछने की ज़रूरत है। इसका मतलब क्या हो गया कि इंडिया अगर लॉ बना रहा है तो वो बिल्कुल क्या है, वो बिल्कुल फ्री है, फ्री, वो फ्री है अपने लॉज को बनाने के लिए। क्यों फ्री है? क्योंकि India is a sovereign nation, India is a sovereign nation. अगर वो सॉवरेन नहीं होता, अगर इंडिया सॉवरेन नहीं होता तो फिर आप कह सकते थे कि नहीं sir, India is not suppose to make its own laws, it has to ask some of its powers, यानी उसको किसी ना किसी पावर से कुछ ना कुछ पूछने की ज़रूरत पड़ेगी। उसे ही हम लोग कहते हैं कॉलोनी, डोमिनियन। मैं अभी सब बताऊंगा आपको कि क्या क्या, मैं इन सारे शब्दों को मैं क्लियर करता हूँ अभी। तो सॉवरेन का मतलब क्या हो गया, बड़ा ही सिंपल सा था। सॉवरेन का मतलब क्या हो गया कि भाई आपको अपने डिसीजंस लेने के लिए you are free, ठीक है। देखिए, तो ये तो मैंने समझा दिया। अब ज़रा इसके हम लोग डेफिनेशन को थोड़ा देख लें। देखिए मीनिंग क्या है इसका, The term means that India has its own independent authority, independent authority, and it is not a dominion of any other external power. It is not a dominion. It is not a dominion. देखिए अब बात समझिए, देखिए तीन वर्ड्स आते हैं, पहला है कॉलोनी, दूसरा है डोमिनियन, तीसरा है सॉवरेन। सॉवरेन देखिए होता क्या है, कॉलोनी मतलब क्या हो गया, आप पक्के गुलाम हो, ऐसे समझो आप गुलाम। जैसे इंडिया था ना 1947 तक, इंडिया 1947 तक, टिल 1947 तक इंडिया क्या था, India was a colony of Britain. India Britain का एक कॉलोनी था। और ये 1947 का मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि उसके पहले 1947, जैसे आज का आप देखो सिचुएशन, आज इंडिया सॉवरेन है, इंडिया को किसी से कुछ पूछने की ज़रूरत है ही नहीं। अपना जो भी उन्हें जो भी फैसला लेना होगा, जो भी डिसीजंस लेना होगा, वो इंडिया आराम से लेगा, उसे किसी से पूछने की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन 1947 तक क्या था कि ब्रिटेन, मैं हमेशा ब्रिटेन को ऐसे लिखा करूँगा, ब्रिटेन जो है वो इंडिया के फेवर में लिया करता था decisions, right? Why? Because India was a colony. India एक कॉलोनी थी, इंडिया एक गुलाम देश था, ये था मेन रीज़न। आगे बढ़िए, डोमिनियन। डोमिनियन कॉलोनी से थोड़ा बेटर होता है, देखिए मैं लिख देता हूं, बेटर देन कॉलोनी। देखिए कॉलोनी से बेटर होता है, अगर कोई कंट्री डोमिनियन है वो कॉलोनी से बेटर है, लेकिन कॉलोनी से बेटर है लेकिन पूरी तरह से आज़ाद नहीं है, it is not completely free. और पूरी तरह आज़ाद क्यों नहीं है मैं बताता हूँ। देखिए कॉलोनी का मतलब, ये सॉरी डोमिनियन का मतलब क्या होता है कि इंटरनल आपको फ्रीडम तो होता है, इंटरनल फ्रीडम आपको होता है, लेकिन आप जो भी काम करोगे, कोई भी जो आप डिसीजंस लोगे, वो फाइनल उस पर अथॉरिटी किसी एक्सटर्नल पावर का लगता है। यही है डेफिनेशन डोमिनियन का। मतलब कि जैसे मान के चलिए कि जैसे सपोज इंडिया ने अपना सारा काम कर लिया, इंडिया ने लॉ बना लिया, बट मान के चलो कि ऐसा अगर होता है कि ब्रिटेन के जो राजा हैं या जो रानी हैं उनका रबर स्टैंप लग रहा है या उनका फाइनल सिग्नेचर लग रहा है, तो उस केस में आप ये कहते हैं कि India is having its internal freedom but externally it has to get the authority, यानी it has to get the signature.
है ना, एक्सटर्नली वो किसी और पावर से उसे अथॉरिटी मिल रही है रूल करने के लिए, है ना। तो कंप्लीट तरीके से फ्री नहीं हुई, लेकिन हाँ कॉलोनी से आप बेटर हैं। कॉलोनी में तो आपको अपने फैसले लेने के लिए बिल्कुल मनाही थी, you are not suppose to take any internal decisions, कोई भी इंटरनल डिसीजंस आपको लेने के लिए अलाउ नहीं किया गया था when you are a colony. लेकिन डोमिनियन में क्या था, इंटरनल डिसीजंस आप दे लो, कोई दिक्कत नहीं है, एक्सटर्नल जो भी फैक्टर्स होंगे उस पर साइन या आप जो डिसीजन जो लोगे भी फाइनली आप पे सिग्नेचर किसी बाहर के अथॉरिटी का लगने वाला है, ठीक है। चलिए सॉवरिन क्या हो गया, देखिए सॉवरिन डोमिनियन और इससे ऑब्वियसली दोनों से सबसे बेटर फॉर्म ऑफ आपका रूलिंग है। सॉवरिन क्या हो गया, completely free, this is completely free, complete freedom इसको कहते हैं हम लोग। सॉवरिन का मतलब हो गया कंप्लीट फ्रीडम, कंप्लीट यानी कि आप अपने फैसले खुद लो, अपना ही आप सिग्नेचर भी लगाओगे, यानी आपको किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं है। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि स्लेवरी का वर्स्ट फॉर्म कौन सा है, कॉलोनी, और फ्रीडम का सबसे बेस्ट फॉर्म कौन सा है, सॉवरेन। ये पूछा हुआ सवाल है एक बार, क्लियर है। देखिए भाई यहाँ लिखा हुआ है the term, मैं इसे मिटा दूँ, आप लोग स्क्रीनशॉट लेते रहें या साथ में लिखते चलें। वैसे तो आप लोगों को जो नोट्स है वो PDF में प्रोवाइड किए जाएंगे, but still if you will write it will be easier for you to recall the things, because बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स आएंगे जहाँ पे आपको अपने लिखे हुए नोट ज़्यादा काम आएंगे, ठीक है। चलिए देखिए, the term means that India has its own independent authority and it is not a dominion of any other external power. Sovereign का मतलब यही है कि आप किसी के भी डोमिनियन नहीं हैं, आपको अपना खुद का अथॉरिटी है। In the country the legislature has the power to make laws which are subject to certain limitations. मतलब देखिए क्या है, मैंने क्या बताया था इसमें, सबसे पहले मैंने आपको क्या एग्जाम्पल दिया, अगर लॉ बनाना है तो आप फ्री हैं, you are free, आपको किसी से कुछ पूछने की ज़रूरत नहीं है। लेजिस्लेचर जो वर्ड होता है उसका मतलब यही होता है, a body that has got the power to make law. Law making body और law making authority is called legislature, ठीक है। तो मैं आपसे यही कहना चाह रहा हूँ कि लेजिस्लेचर जो है ना, देखिए क्या लिखा है, लेजिस्लेचर यानी लॉ मेकिंग अथॉरिटी। मैं यहाँ लिख देता हूँ, मैं इसे यहाँ लिख देता हूँ, लेजिस्लेचर का मतलब हो गया लॉ मेकिंग बॉडी, यानी कि लॉ मेकिंग बॉडी जो है, legislature has the power to make laws which are subject to certain limitations. Clear है, कोई दिक्कत की बात नहीं है इसमें। चलिए आगे बढ़ता हूं मैं अब इसमें।
अब देखिए केस स्टडी ज़रा करते हैं हम लोग। केस स्टडी देखिए ये कहता है कि चलो भाई आप सॉवरिन तो हो, मतलब कि क्या है कि अगर आप सॉवरिन हैं, तो मतलब कि आप तो कंप्लीटली फ्री हैं, आपको अपने फैसले लेने के लिए कभी भी एक्सटर्नल पावर्स कभी भी इन्फ्लुएंस नहीं करेंगी। आप यही बात कह रहे हो, चलो मान लेते हैं। बट एक बात बताइए, आपने सुना होगा यूनाइटेड नेशंस के बारे में, राइट? 1945 में ये बॉडी बनाई गई थी क्योंकि वर्ल्ड वॉर 2 होने के बाद पूरी जो विश्व थी वो बहुत, पूरी जो वर्ल्ड था ना, that was very disturb, बहुत डिस्ट्रक्शंस हुआ था। तो इसलिए पूरे विश्व को एक साथ जोड़ा जाए, इसलिए एक प्लेटफॉर्म का होना बहुत ज़रूरी था, है ना। एक कॉमन प्लेटफॉर्म का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। और इसी वजह से ये देखा गया कि भाई यूनाइटेड नेशंस बना दो, जहाँ पे सारे के सारे जो कंट्रीज़ हैं उनकी तरफ से एक एक मेंबर्स आएंगे, अपनी बातों को रखेंगे और एक प्लेटफॉर्म रहेगा जहाँ पे इंटरनेशनल इश्यूज़ को सुलझाया जाएगा। उसे ही हम लोग ऊपर पर मैं अभी बता रहा हूँ, वैसे इंटरनेशनल रिलेशंस में मैं सब डिटेल में बताऊँगा आपको। यूनाइटेड नेशंस वही प्लेटफॉर्म था, ठीक है। तो यहाँ देखिए क्या है कि ये एक केस स्टडी है। यहाँ पे मैं प्रूव करूँगा कि इन दोनों केस में आपको लगेगा कुछ समय के लिए कि इंडिया सॉवरिन नहीं है, लेकिन मैं प्रूव करूँगा कि नहीं, सॉवरिन है। देखिए कैसे, यूनाइटेड नेशंस के अगर आप मेंबर होते हैं तो कभी कभी आपको आउट ऑफ प्रेशर कुछ कुछ चीज़ों को एक्सेप्ट करना होता है। जैसे बहुत सारे ऐसे ट्रीटीज़, अग्रीमेंट्स साइन होते हैं यूनाइटेड नेशंस के प्लेटफॉर्म पे। अब इंडिया है, मान लीजिए इंडिया देख रहा है कि भाई जितने कंट्रीज़ हैं उसमें से 90% कंट्रीज़ ने वो जो एग्रीमेंट है वो साइन कर दिया है, या 99% कंट्रीज़ ने वो एग्रीमेंट साइन कर दिया है। अब इंडिया तो अकेला वो नहीं होना चाहेगा वो कंट्री जो साइन नहीं कर रहा हो, है ना। एक अलग तरह का देखिए एक इमेज बनता है उस केस में ना कि भाई India is taking a different stand, what's the basic reason behind that, है ना। इसलिए इंडिया सोचेगा कि भाई चलो सब कर रहे हैं मैं भी कर देता हूँ। लेकिन अगर आप प्रेशर में अगर आ करके, if pressure में अगर आप आ करके और साइन कर रहे हो तो फिर आप सॉवरेन कैसे हो गए भाई? आप बात समझिए। देखिए बात यहाँ आपको बस समझना है यही कि अगर मान लीजिए कि आप प्रेशर में आ करके और आपने क्या किया कि यूनाइटेड नेशंस का आपने कोई एक अग्रीमेंट या पैक्ट या ट्रिटी आपने किया साइन। अब ट्रिटी आपने साइन कर दिया आउट ऑफ प्रेशर, लेकिन आप तो सॉवरेन थे, आपको तो कभी भी एक्सटर्नल प्रेशर से इन्फ्लुएंस नहीं होना था, आप तो यहाँ होते हुए दिख रहे हो। इसका आपको आंसर देखिए कैसे करना है। इतना होने के बाद भी, हाँ चलिए मैं मानता हूँ कि इंडिया ने प्रेशर में आकर के और जो एग्रीमेंट है उसको साइन किया, but still I am saying कि no sir, India is sovereign. कैसे? देखिए प्रोसेस देखिए क्या होता है। ये रहा यूनाइटेड नेशंस, रुक जाइए मैं इसे ऊपर कर देता हूँ सो that, ये रहा यूनाइटेड नेशंस। यूनाइटेड नेशंस में सपोज कोई ट्रिटी साइन हुआ। ट्रीटी मतलब एग्रीमेंट, पैक्ट। इंडिया ने ठीक है आउट ऑफ प्रेशर साइन किया, बट इंडिया ने साइन कर दिया, टिक साइन कर दिया भाई। अब आगे का देखिए प्रोसेस क्या होगा। ऐसा नहीं है कि आपने जो साइन कर दिया तो उसके बाद ये इंडिया में आते आते इंप्लीमेंट हो जाता है। एग्रीमेंट जो आपने साइन किया यूनाइटेड नेशंस में, ऐसा नहीं है कि वो इंडिया में जैसे ही आपने साइन किया यूनाइटेड नेशंस के प्लेटफॉर्म पे उसी समय वो वहाँ पे इंप्लीमेंट हो गया, ऐसी बात नहीं है सर। अब उस एग्रीमेंट को लाया जाएगा पार्लियामेंट में, पार्लियामेंट में, पार्लियामेंट जिसमें दो हाउसेस होते हैं, लोकसभा राज्यसभा। अब ये जो आपने जो ट्रीटी जो साइन किया था यूनाइटेड नेशंस में, उसको लाया गया पार्लियामेंट में। अब पार्लियामेंट में दोनों हाउसेज उस पर वोटिंग करेंगे और जब तक दोनों हाउसेज वोट नहीं कर दें तब तक आप इस एग्रीमेंट को, मैं इसको टी लिख देता हूं, इस ट्रीटी को आप तभी लागू करोगे जब लोकसभा राज्यसभा ने पास कर दिया, तो ही आप उस ट्रीटी को लागू कर दोगे, इंप्लीमेंट कर दोगे आप। लेकिन ज़रा ध्यान से देखिए, अगर मान लीजिए लोकसभा ने पास कर दिया, मान लीजिए, और राज्यसभा ने, मतलब दोनों हाउसेज ने पास नहीं किया, उस केस में क्या होगा? उस केस में टी जो है वो आपका लागू नहीं होने वाला है। तो आखिरकार कौन डिसाइड कर रहा है कि भैया ट्रीटी साइन होगी या नहीं? आखिरकार कौन सा ये कर रहा है डिसाइड? क्या यूनाइटेड नेशंस कर रही है? नहीं। आखिरकार डिसीजन किसके हाथ में आया? पार्लियामेंट के हाथ में आया। पार्लियामेंट किसका बॉडी है? इंडियन गवर्नमेंट, मतलब इंडिया का, है ना। तो फाइनली डिसाइड कौन कर रहा है? India, simple. तो आप कह सकते हो कि सर ट्रीटी जो आपने साइन करवाया यूनाइटेड नेशंस में, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। क्यों? क्योंकि फाइनली इंडिया डिसाइड कर रहा है कि उसे इंप्लीमेंट करना है कि नहीं। साइन करना और इंप्लीमेंट करने में फ़र्क होता है, ठीक है। तो यहीं पे देखिए एक शब्द आता है जो आपको सीखना है, रैटिफिकेशन। पार्लियामेंट ने जो पास किया ना यूनाइटेड नेशंस को, मैं लिख देता हूं, ट्रीटी पास्ड बाय पार्लियामेंट, यानी कि जो ट्रीटी थी जब वो पास हो जाती है पार्लियामेंट से, तो उस प्रोसेस को हम लोग कहते हैं कि वो ट्रीटी जो है वो रैटिफाई हो गया, पार्लियामेंट ने रैटिफाई कर दिया। रैटिफाई मतलब पास कर दिया। तो जब तक इंटरनेशनल ट्रीटी, आपको याद देखिए बस यही रखना है, वो तो मैंने सब समझाया सो that आपका एक बेस बन जाए। इंटरनेशनल ट्रीटी जो है, इंटरनेशनल ट्रीटी जब पास हो जाए यानी जब रैटिफाई हो जाए तो ही आप ट्रिटी को इंप्लीमेंट कर सकते हैं, इंप्लीमेंट कर सकते हैं, अदरवाइज इंप्लीमेंट नहीं होगा। That is why United Nations का मेंबर होना आपके sovereignty को कम नहीं करता है। आप फिर भी सॉवरेन हो, आप भले इसके मेंबर हो बट आप फिर भी सॉवरेन हो, कोई फर्क नहीं पड़ता है कि आपने ट्रीटी साइन किया नहीं किया, राइट। ओके ऑलराइट गुड। चलिए अब दूसरा देखिए केस स्टडी, तो ये तो आप सीख गए पहला केस स्टडी। दूसरा देखिए आप केस स्टडी जरा देखें। दूसरा केस स्टडी कि कॉमनवेल्थ नेशंस का मेंबर होना आपके sovereignty को कम करता है क्या? सवाल आपसे यही पूछा जाएगा कि अगर इंडिया कॉमनवेल्थ नेशंस का मेंबर है तो क्या उसका sovereignty कम हो जाएगा? आंसर देखिए क्या होगा। सबसे पहले सीखिए कि कॉमनवेल्थ नेशंस किन देशों को कहा जाता है। देखिए पास्ट में जो भी कंट्रीज ब्रिटिश यानी ब्रिटेन के अंडर में थे उन सारे कंट्रीज को कॉमनवेल्थ नेशंस का दर्जा ब्रिटेन देता था। ब्रिटेन ने एक ग्रुप बना लिया, उसने कहा कि भाई जो जो पास्ट में मेरे अंडर में थे आप लोग इस ग्रुप को ज्वाइन कर लो। साइकोलॉजिकल स्लेवरी कहते थे इसे कुछ लोग, नेहरू जी भी इसे साइकोलॉजिकल फॉर्म ऑफ स्लेवरी कहते थे कि साइकोलॉजिकली फील होगा कि भाई आप तो मेरे अंडर में थे एक समय, तो इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे आपको थोड़ा लगेगा कि भाई ये तो मेरे सुपीरियर थे, है ना। तो अगर आप मान लीजिए कॉमनवेल्थ नेशंस के मेंबर हैं तो क्या इससे इंडिया का sovereignty कम होता है? भाई आपको तो उसमें डाला गया, कभी कभी प्रेशर भी आ सकता है वहाँ से कॉमनवेल्थ नेशंस के ग्रुप से कि भैया आप यही काम करो। नेहरू जी इस बात पे बहुत, क्योंकि देखिए इंडिया 1947 में जब आज़ाद हो रहा था तो उस समय एक एक्ट आने वाला था, इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट। उस एक्ट में लिख दिया गया कि देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको थोड़ी कहानी बता दूं इस पर, एक मिनट की कहानी बहुत इंटरेस्टिंग है। जैसे ही ये बात निकली कि नहीं India should become the member of Commonwealth Nations, तो इंडिया का ऐसा कहना था कि भाई हम क्यों बने, हम तो आपसे फ्रीडम मांग रहे हैं, आज़ादी, और आप आज़ादी के नाम पे हमें दे रहे हो कॉमनवेल्थ नेशंस का एक टैग, और ये टैग हमें पसंद नहीं है, क्योंकि फिर से साइकोलॉजिकली लोग बोला करेंगे अरे तुम तो एक समय ब्रिटेन के अंडर में थे भाई, तभी तो तुम यहाँ के मेंबर हो। तो बहुत जद्दोजहद के बाद एक कॉन्सेप्ट निकला, कॉन्सेप्ट नहीं एक अग्रीमेंट हुआ, और अग्रीमेंट ये था कि भाई इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947 में ये साफ तौर पे लिख दिया गया कि इंडिया, ध्यान से सुनिए सवाल यहीं से बनेगा, कि India जब चाहे तब इसके मेंबरशिप से बाहर हो सकता है। इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट ऑफ 1947 ये बात साफ तौर पे बोलता है कि इंडिया जब चाहे इस पर्टिकुलर मेंबरशिप को छोड़ सकता है। आ गई आपकी sovereignty, मिल गई आपको sovereignty. भाई आपको जैसे ही लगेगा कि हाँ मेरे पे प्रेशर आ रहा है, मुझे काम नहीं करना है इसके साथ, छोड़ दो मेंबरशिप आपकी। लेकिन अगर ये बात अगर नहीं लिखी होती तो आप कह सकते थे कि हाँ जी sovereignty थोड़ा कम हो रहा है आपका। तो sovereignty पे जब भी कुछ आएगा, वैसे तो मैं आंसर राइटिंग भी आपको सब कराऊंगा, बट क्योंकि अभी के लिए बस आपका ये चल रहा है डेमो क्लासेस, तो इसलिए तो देखिए sovereignty पे जब भी कोई आपका कुछ टॉपिक आता है लिखने को, इतने से ज़्यादा आपको ज़रूरत ही नहीं है। आप लक्ष्मीकांत खोले, पढ़ के देखें, मैंने उससे ज़्यादा ही बताया इनफैक्ट आपको। डीडी बसु में जो भी चीज़ें लिखी थी, पीएम बख्शी में, सारी चीज़ों को क्लब किया गया है यहाँ पे। और sovereignty का मतलब यही होता है that no external और internal factor can guide you in taking your own decisions. ठीक है, बाकी सब ये सब लिखा हुआ है, स्क्रीनशॉट ले लें, बस मज़े मज़े में इन दोनों केस स्टडी को फिर से देख लें एक बार, नोट बना लें, एंड फिर से अगले जो लेक्चर है उसकी वेट आपकी जारी रहनी चाहिए। और अगला लेक्चर भी पॉलिटी का होगा, उसके बाद फिर हम लोग दूसरे सब्जेक्ट्स के हम लोग डेमो क्लासेस देखेंगे। So one after the other इसी तरह से आप लोगों के लिए जो डेमो क्लासेस हैं वो बिल्कुल आते रहेंगे। और अश्वमेध एंड OSW दोनों ने मिल करके ये यूपीएससी का फुल फाउंडेशन कोर्स लॉन्च करने की जो मुहिम है इसे बहुत अच्छे तरीके से we have plan. So just wait for the next lecture, have a good day. And कोई अगर आपको डाउट होता है आप कमेंट बॉक्स में लिख दें, my team will get back to that. Thank you, have a good day.